पुलिस की द्वारा कपल्स को परिसान किया जाता है काई फोन मुझे आते हैं कि सर हम लेविल रिलेसंशिप में रह रहे हैं लेविल रिलेसंशिप में हमें पुलिस परिसान कर रहे हैं पुलिस प्रोटेक्शन के लिए क्या करें तो देखी जब भी आप लेविल में रहते है तो एक चीज का ध्यान रखें कि आपकी security के लिए सबसे पहले तो आप एक living agreement जो है sign करवाई आप भी करें और जो आपके साथ partner रह रहा है उसको भी करवाई क्योंकि कई वार क्या होता है कि लड़कियां जो हैं बदल जाती हैं और फिर लड़कों को फस्वा देती हैं और मैं बिल्कु कि हाँ आपको अपने partner पर बिलीब है लेकिन कई बार ऐसी situations आ जाती है उस पार्टनर के ऊपर ऐसे कई दबाव आ जाते हैं जिसकी वज़ाए से उसको बदलना पड़ते हैं और बोल देते हैं कि जे लोग जो हमें जबर्जस्ति ले गए थे और जबर्जस्ति हमा कोई consent नहीं थी तो ऐसी conditions में लड़की बिल्कुल अपनी आपको अपना control खो देते हैं क्योंकि आपको जिस partner पर विस्वाज था और उसने ही आपको जो है धोका दे दिया है तो ऐसी conditions में जो है आप living agreements को जरूर बना के रखें living agreements एक प्रूफ हो जाता है कि आप जो दोनों ह हैं आप अपनी मर्जी के साथ रह रह रहे हैं आपके किसी भी प्रकार का जो दबाव है वो नहीं और अगर आपको पुलिस परिशान फिर भी करती है तो आप हाई कोट में एक पिटीशन लागा के पुलिस प्रोटेक्शन ले सकती है क्योंकि आपकी राइट टू लाइफ पुलिस उसको परिशान कर रही है तो यह आपकी जो है फंडमेंटल राइट्स का वाइलेशन है और आप हाई कोट में एक पिटीशन फाइल करके आप पुलिस प्रोटेक्शन ले सकती है